दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कपड़े की पहचान कैसे करोगे। यदि आप अपनी दुकान के लिए माल लेने के लिए जा रहे हो तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये कपड़ा synthetic का है, cotton का है या cotton silk का है। कैसे आप पता करोगे कि ये कपड़ा rayon का है या Linen का है। तो दोस्तों, आप इस वीडियो पर बने रहिए। दोस्तों, वीडियो आपको पसंद आने वाली है, आप लाइक कर दीजिए, वीडियो देखने के बाद शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को भी अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। लाल रंग का बटन आपको दिखाई दे रहा होगा और घंटे को भी ज़रूर दबा लीजिए जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रहलाद सिंह, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कपड़े की पहचान करना एक बिजनेसमैन के लिए बहुत ज़रूरी है, मगर दोस्तों जिस तरीके से कपड़े की पहचान करके आप अपना बिजनेस बढ़ाना चाहते हो, उसी तरीके से बिजनेस में कपड़े की पहचान को जान पाने से पहले आप लोगों को कपड़ा कैसे बनता है और कपड़ा कितने प्रकार का होता है और कौन-कौन से फैब्रिक से कपड़े तैयार होते हैं उसके बारे में जान पाना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, कपड़े में आपने cotton, silk, woolen और synthetic kapde सुने होंगे, मगर कुछ आपने पार्ट भी सुने होंगे, जैसे कि ये तो Linen की साड़ी है, ये तो आपका rayon का सूट है, या आपने सुना होगा कि velvate का है, या आपने सुना होगा कि ब्रोकोड है। तो आखिर ये सब चीज़ क्या होती है, आपको सारी जानकारी इस वीडियो में मिल जाएगी। पहचान करना भी मैं आपको सिखाऊंगा। देखिए, एक तो पहचान करने का बहुत ही आसान तरीका है। जब आप synthetic kapde में आग लगाते हो, किसी रेशे को लेकर के या किसी पल्लू के थोड़े से किनारे से लेकर के आग लगाते हो, तो synthetic कपड़ा प्लास्टिक की तरह जलता है और चिपक जाता है उसके एक दूसरे रेशे, और कुछ टाइट सी गेंद बन जाती है, बॉल बन जाती है एक छोटी सी, आप उसे चिपका सकते हो। मगर यहीं पर आप woolen, cotton और silk kapde में यदि आग लगाकर देखते हो तो वो कपड़ा आपका जलता तो ज़रूर है, मगर राख बन जाती है, वो प्लास्टिक की तरह आप उसे चिपका नहीं सकते और राख बनने से आपके शरीर के ऊपर ज़्यादा गलत इफ़ेक्ट भी नहीं पड़ता। दोस्तों सोचिए, यदि आपके घर की कोई महिलाएं किचन में है और किचन में वो synthetic कपड़ा पहन के खड़ी हुई है, तो बाय चांस भगवान ना करे किसी के साथ ऐसा हो, आग लग जाए कपड़े में तो सारे शरीर को जला देगी। Synthetic कपड़ा क्यों इस तरह से इफ़ेक्ट करता है शरीर के साथ में और क्यों नुकसानदायक होता है वो आप समझ लीजिए। Synthetic कपड़ा हमेशा शरीर से चिपका हुआ होता है। जो कपड़ा आपको लगता है ढीला होने के बावजूद भी आपके शरीर को टच कर रहा हो, आपके शरीर में चिपकन दे रहा हो, वो कपड़ा होता है synthetic का।
जब आप किसी दुकान के ऊपर जाओगे, बैठोगे और वहाँ पर आपको दो कपड़े दिखाए जाएंगे, एक तो synthetic का कपड़ा और एक cotton silk का कपड़ा। दोनों दिखने में कपड़े एक जैसे होते हैं। synthetic का भी चमकदार कपड़ा होता है और silk का कपड़ा भी चमकदार होता है। दोनों को पार्टी में यूज किया जाता है। मगर दोस्तों, जब आप किसी दुकानदार के पास बैठ करके आग लगाने की बात करोगे तो कोई भी दुकानदार इस बात पर राजी नहीं होगा। क्यों वो आपको कपड़ा दे, क्यों आपको अपने कपड़े में आग लगाने का मौका दे? आपने आग लगाने के बाद मना कर दिया तो उसका तो बेकार पीस। तो इस वजह से आपको synthetic और silk कपड़े में सबसे पहले पहचान बता रहा हूँ। आंखों से देखा और हाथों से छुआ, ऐसी पहचान होनी चाहिए। आंखों से आपने देख लिया दोनों चमकदार है, silk है। अब आपको हाथों से छूना है। जैसे आप हाथों से छुओगे तो silk का कपड़ा आपको एक सॉफ्टनेस देगा और synthetic का कपड़ा आपको silk के साथ चमक के साथ में आपको एक रूखापन सा भी देता है। दूसरा उसका एक और बहुत बड़ा पॉइंट है पहचान करने का। दोनों कपड़ों को आप लीजिए, एक तरफ synthetic का कपड़ा लीजिए, एक तरफ silk का कपड़ा लीजिए। synthetic का कपड़ा हमेशा भारी होगा और silk का कपड़ा हमेशा हल्का होगा। क्यों होगा? synthetic कपड़े को मानव ने बनाया है, इंसान ने बनाया है, प्राकृतिक से नहीं आया है। silk का कपड़ा आपका प्रकृति का है, जीव जंतुओं से और प्रकृति से हमें ये silk प्राप्त हुआ है। दोस्तों, अभी इसके बारे में मैं बात करूंगा। party wear कपड़े की ये पहचान हुई है थोड़ी बहुत जो आपको समझ में आई होगी। देखिए, आग का तो कोई भी दुकानदार आपको करने नहीं देगा, मगर दोस्तों आज के समय प्रत्येक फैब्रिक के ऊपर नाम लिखा होता है कि ये synthetic कपड़ा है, ये silk का कपड़ा है। तो आप लोगों को उस कोई पहचान करने के लिए पहले वज़न को पहचानना होगा अपने हाथों द्वारा कि वज़न किस में हल्का है, किस में भारी है। silk का कपड़ा और synthetic कपड़ा दोनों party wear के यूज में आता है, मगर silk का कपड़ा आपके शरीर को हानि नहीं पहुंचाता, synthetic कपड़ा हंड्रेड परसेंट हानि पहुंचाता है। silk का कपड़ा आपके बैक्टीरिया को रोकता है, वायरस को रोकता है, मगर synthetic कपड़ा आपके शरीर को बीमार करता है और बैक्टीरिया भर भर के देता है। आप पाँच दिन silk का कपड़ा पहन लीजिए और पाँच दिन synthetic का कपड़ा पहन लीजिए, आप बीमार हो जाओगे। synthetic का कपड़ा पहनने पर आपके शरीर में कुछ ना कुछ ऐसा हो जाएगा जिससे कि आप उठने नहीं पाओगे, आप बीमार हो जाओगे, डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। इसलिए synthetic कपड़े से आप दूर रहिए, उसकी चमक चौंध पर मत जाइए और सस्ते के चक्कर में मत पड़िए। synthetic कपड़ा आपको सस्ता मिल जाएगा, silk का कपड़ा आपको सस्ता नहीं मिलेगा। हमेशा आप रेट का और मैं बता देता हूँ, जब synthetic और silk रखा होता है और दुकानदार बता देता है कि ये तो आपका दो सौ रुपये का और ये आपका तीन सौ रुपये का है, तो दो सौ रुपये पे हाथ मत डालिए, क्योंकि वो जो synthetic कपड़ा है ना तो आपके कस्टमर को आराम देगा और ना ही आपको अच्छी कमाई देगा। वो जो तीन सौ वाला कपड़ा है वो पाँच सौ का बिक जाएगा, मगर synthetic जो कपड़ा आपने दो सौ का लिया वो ढाई सौ का भी पकड़ने को कोई कस्टमर आपका तैयार नहीं होगा। तो आपको synthetic और silk कपड़े में पहचानना जरूरी है। दोस्तों इसमें एक छोटा सा पॉइंट और मैं ले लेता हूं। synthetic कपड़ा हमेशा मिक्स रासायनिक तत्वों से मिलकर के इंसानों ने बनाया है, मानव ने बनाया है, जो prakrati नहीं है। और मानव के द्वारा ये जो आज के समय फैशनेबल आइटम चल गए हैं उनसे आप बचकर रहिए तो ज़्यादा बेनिफिशियल है। और यदि आपको एक अच्छी quality मेंटेन करनी है तो synthetic कपड़े से ज़्यादा अच्छा है कि आप cotton silk का कपड़ा ले लीजिए, वो भी party wear होता है, थोड़ा सा महंगा होता है, मगर वो कपड़ा आपके शरीर को नुकसान नहीं देगा। एक उदाहरण के तौर पर मैं आपको बता देता हूँ, आप कभी किसी यदि धार्मिक अनुष्ठान में गए हो या पार्टी में गए हो तो आप ज़्यादातर इस कपड़े को दूल्हे के शरीर पर पहने हुए देखोगे, मेहमानों के शरीर पर पहने हुए देखोगे, या फिर आप पूजा पाठ में जो मेन व्यक्ति होगा वो कोटता पहना हुआ होगा या साड़ी पहने हुए कोई लेडीज होगी तो silk cotton की होगी, चमकदार होगी, हल्की होगी और ये कपड़ा सुकुड़ता भी कम है। हालांकि synthetic का कपड़ा भी कम ही सुकड़ता है, मगर ये कपड़ा आपको आराम देता है, ये कपड़ा हल्का होता है, synthetic का कपड़ा भारी होता है। सबसे बड़ी पहचान तो यही होती है। दोस्तों synthetic में एक poly synthetic आता है। ये जो नायलॉन है, polyster है और net है, ये आपके जो नैसर्गिक जो प्राकृतिक febric है उनमें मिला करके ये poly synthetic कपड़ा तो तैयार कर दिया जाता है, मगर दोस्तों इस कपड़े में भी प्राकृतिक वाले सभी गुण मौजूद नहीं होते। हालांकि इस समय जो prakrati से कपड़ा मिल रहा है उससे ज़्यादा चलन में कपड़ा poly synthetic के कपड़े हैं, जैसे कि rayon का कपड़ा हुआ, rayon का सूट आपने सुना होगा, rayon की साड़ी सुनी होगी, बहुत ज़्यादा प्रचलन में है। क्यों? क्योंकि वो एक तो जब आप छुओगे उस rayon के कपड़े को, तो मैं पहचान बता रहा हूँ, सुनिए, जो आप छुएगे उस कपड़े को तो बहुत मखमली लगेगा, बहुत सॉफ्ट लगेगा वो कपड़ा। क्यों लगेगा? इसके पीछे एक कारण है। एक तो उसके अंदर ऐसे रासायनिक तत्व मिलाए गए हैं जो उसे सॉफ्ट कर देते हैं, जो उसकी शाइनिंग बढ़ा देते हैं, और एक उसमें लकड़ी के गुद्दों से उन रासायनिक तत्वों को मिला करके जो मशीनों द्वारा रेशे तैयार किए जाते हैं ना, जो धागे तैयार किए जाते हैं, उन धागों से rayon का कपड़ा बनता है। जी हाँ, लकड़ी के गुर्दों से, लकड़ी का जो बूरा होता है उससे आप समझ सकते हो अपने गांव की देसी भाषा में। तो दोस्तों जब रेशे तैयार हो जाते हैं, कपड़ा बन जाता है, ऊन उसकी तैयार हो जाती है, मगर ये जो धागा होता है rayon का, ये मजबूत नहीं होता, ये कच्चा धागा होता है। और महिलाएँ पहनना बहुत पसंद करती है। एक तो सॉफ्टनेस की वजह से, एक इसमें शाइनिंग, रासायनिक तत्वों को मिला करके शाइनिंग डाल दी जाती है उसकी वजह से, मगर ये ज़्यादा लंबे समय तक ये कपड़ा नहीं चल पाता। हाँ, कुछ समय के लिए जैसे partywear में यूज करते हैं, कभी-कभी पहनते हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा है, आने जाने में पहनते हैं उसके लिए बहुत अच्छा है rayon का कपड़ा। जैसे कि आप कहीं ट्रेवलिंग कर रहे हो तो उसके लिए बहुत अच्छा है rayon का कपड़ा, और इस समय बहुत ज़्यादा डिमांडिंग ये कपड़ा भी है। और दोस्तों एक और बड़ा कारण है इस कपड़े को डिमांड में रहने का, क्योंकि ये rayon का कपड़ा लेडीज़ ने ज़्यादा डिमांड में रख दिया है। क्यों रखा है? क्योंकि ये कपड़ा आपका, यदि दूसरा कपड़ा एक साल चल रहा है तो ये छः महीने कपड़ा चलेगा और उनको मौका मिल जाएगा अपने हस्बैंड को ये कहने का कि आप जो कपड़ा लेकर के आए थे वो ख़त्म हो गया, पुराना हो गया, मुझे दूसरा कपड़ा दिलवा करके लाओ। क्योंकि लेडीज़ को बाज़ार में जाना और ख़रीदारी करना बहुत पसंद होता है, चाहे पति की जान निकल जाए। ये आप लोग समझ सकते हो, उन्हें मौका मिल जाता है, इस वजह से भी rayon का कपड़ा वे ज़्यादा पसंद करती है। और जो एजिड महिलाएं होती है वे दोस्तों cotton की साड़ी पसंद करती है। Cotton, cotton तो आप सब लोग जानते होंगे, जैसे आप cotton को अपनी आंखों के सामने एक किसी परत को उठा करके देखोगे तो आर पार का नजर आता है और उस कपड़े में कुछ धागे से, रेशे से आपको नजर आएंगे। क्यों? क्योंकि उसके बीच में जगह बनी होती है cotton के बीच में। Cotton कभी भी गुथा हुआ नहीं होता। Cotton गुथता जब है जब आप उस कपड़े को धो देते हो और धुलने के बाद वे कपड़े सिकुड़ जाते हैं। आपने देखा होगा कि जब आप कपड़ा लेकर के आए, कोई बनी बनाई शर्ट लेकर के आए और धुलते हो तो वह शर्ट आपके शरीर में थोड़ी टाइट हो जाती है। क्यों? क्योंकि वो cotton की शर्ट है। उस शर्ट को धोने के बाद वे जो जगह बची हुई थी रेशों के अंदर, वे चिपक गए, वे मजबूत हो गए और जब मजबूत हो जाते हैं तो वो कपड़ा भी मजबूत हो जाता है। दोस्तों फिर आप में आप उस कपड़े को उठा करके देखोगे ऐसी अपनी आंखों के सामने तो जो रेशे अपने नए कपड़े में देखे थे वो उसमें नहीं नजर आएंगे। आपके लगभग सत्तर परसेंट कम वे रेशे हो जाएंगे और आर पार जितना ज़्यादा आपको विजिबल हो रहा था साठ सत्तर परसेंट, अब वो बीस परसेंट ही विजिबल होगा। तो ये होता है cotton का कपड़ा। Cotton का कपड़ा बहुत ठंडा होता है, इस वजह से हर समय और ख़ास तौर पे गर्मियों में तो बहुत ज़्यादा पहना जाता है। और cotton का कपड़ा सुकड़ता जलती है, नेताओं लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद है। आपने कुर्ते पहने हुए देखे होंगे cotton के। कुछ अगर नए कपड़े की हम दुकानदार की बात करें तो जब आप दुकान के पास जाते हो और दुकानदार बताते हैं cotton का कपड़ा है तो वो एक तह में नहीं होता, स्मूथनेस तह में नहीं होता, वो उभरा उभरा सा होता है, खड़ा खड़ा सा होता है। जब आप उसके हाथ से टच करोगे तो वो कुछ खड़ा खड़ा सा नज़र आपको आएगा, एक स्मूथनेस और चिकनाहट उसके अंदर नहीं होगी cotton के कपड़े में। मगर दोस्तों जब आप cotton silk का कपड़ा लोगे तो उसमें आपको स्मूथनेस भी नज़र आएगी, चिकना भी नज़र आएगा और एक बिल्कुल अच्छी तह में जिसे देखने के बाद मन को अच्छा लगे तो वो भी आपको नज़र आने वाला है। और दोस्तों हल्का कपड़ा तो होता ही है, मैंने आपको बता दिया था इसके बारे में। और दोस्तों अब मैं बात कर लेता हूँ Linen के कपड़े के बारे में। देखिए Linen का कपड़ा भी एक partywear कपड़ा है। अब आप Linen के कपड़े की पहचान कैसे करोगे? Linen के कपड़े की पहचान तो देखिए synthetic कपड़ा और silk का कपड़ा और Linen का कपड़ा, यदि तीनों को एक साथ रखें तो बड़ा मुश्किल हो जाता है पहचानना। Linen का कपड़ा वैसे तो partywear में ही लोग यूज करते हैं और और मैं आपको बता देता हूँ Linen का कपड़ा Alsi ke paudhe ke beez से जो रेशे निकाले जाते हैं उनसे तैयार किया जाता है Linen का कपड़ा, जो बहुत ही अच्छा होता है, सॉफ्ट कपड़ा होता है, पहनने में आरामदायक होता है। यदि आप उसके ऊपर पानी डालोगे तो बहुत जल्दी पानी सोख लेता है और यदि आप उसे सुखाओगे सब कपड़ों के साथ में तो सबसे जल्दी Linen का कपड़ा सूख जाता है। ये Linen के कपड़े की पहचान होती है। मगर दोस्तों अब आप कहोगे दुकान का पर बैठ करके हम ना तो उसे सुखा सकते, ना उसे धो सकते, ना उसे जला सकते, तो हम कैसे पहचान करें? तो देखिए Linen के कपड़े के ऊपर सबसे बड़ी बात है कि कोई सा भी कपड़ा हो उसके ऊपर आपको ख़ास तौर पर Linen लिखा हुआ नजर आएगा। Linen में शाइनिंग होती है, Linen हल्का होता है और Linen ऐसा होता है जब आप हाथ लगाओगे तो हाथों को ठंडक देता है। स्मूथनेस Linen के अंदर बहुत अच्छी होती है और Linen का कपड़ा सुकड़ता भी कम है, ज़्यादा नहीं सुकड़ता। जैसे आप कपड़े के परत को लेकर के अपने हाथों में ऐसे दबाओगे या मुट्ठी में ऐसे बंद करोगे और फिर खोल के देखोगे Linen के कपड़े को तो उसमें हल्की सी बहुत कम धारियाँ नजर आएगी सुकड़ने की। और यदि Cotton के कपड़े को ऐसे कर दिया तो उसमें तो बहुत ज़्यादा धारी सुकड़ने की नजर आएगी, वो कपड़ा भी आपका बिचा बिचा सा हो जाता है। मगर Linen के कपड़े को आपको शाइनिंग मिलती है, partywear टाइप का होता है। Linen का कपड़ा किसी भी तरह के डिजाइन में ढाला जा सकता है। Linen का कपड़ा ज़्यादातर आपको शर्ट या फिर Linen का कपड़ा आपको साड़ियों में देखने को ज़्यादातर मिलता है। लेडीज़ की पसंद है, partywear टाइप है। और शर्ट में Linen, यदि शाइनिंग वाली शर्ट जिसे आप silk की शर्ट कहते हो या Cotton साटन की शर्ट कहते हो, तो उस शाइनिंग वाली शर्ट में, partywear शर्ट में कहीं ना कहीं आपको Linen की शर्ट लिखी हुई मिल जाएगी। और जो अच्छे होलसेलर हैं वो हमेशा कॉलर के पीछे लिख कर रखते हैं linen, L I N E N, linen, linen का कपड़ा। तो ये पहचान मैंने कुछ वर्बली बताई, मोटी मोटी बताई। मेरे पास अभी कोई ऐसी शर्ट या साड़ी नहीं है जो मैं आपको दिखा सकता, जो आप पहचान पाते। दोस्तों तीन ये आइटम हो गए, synthetic, silk और Linen. ये तीनों लगभग बराबर से लगते हैं, लेकिन Linen जो है आपके silk कपड़े से भी हल्का कपड़ा होता है और synthetic से हल्का कपड़ा होता है आपका silk का। Silk और Linen को यदि कंपेयर करोगे वजन में तो Linen का कम मिलेगा और silk का कपड़ा थोड़ा सा हैवी मिलेगा।
दोनों कपड़े ही पार्टी वियर है, दोनों कपड़े ही कम सुकड़ते हैं और दोनों कपड़े ही पानी की हम बात करें तो अच्छी तरीके से सोख लेते हैं, खासतौर पर Linen का कपड़ा जल्दी सोख लेता है silk के कपड़े से। दोस्तों, silk के कपड़े में ज़्यादातर आपको जो धागा मिलेगा वो आपको polyster का धागा मिलेगा और जो आपको Linen का कपड़ा है, Linen के कपड़े में आपको cotton का धागा मिलेगा। Cotton तो समझते होगे सूती धागा और Linen यानी कि polyster समझते होगे प्लास्टिक टाइप का धागा। तो ये धागे की पहचान करना आप सीखिए, उसकी बारीकियाँ देखने की कोशिश कीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। दोस्तों, जब आप दुकान पर जाते हो तो सबसे पहले उसके कॉर्नर पे, चाहे साड़ी हो या आपकी शर्ट हो, उसके कॉलर पे या कॉर्नर पे देखा करें कि क्या फैब्रिक लिखा है या उसके ऊपर जो चिट लगी हुई है उस पर क्या फैब्रिक लिखा हुआ है। जी, बहुत सारे अब होलसेलरों ने बहुत आसानी कर दी है, मैन्युफैक्चरर्स ने बहुत आसानी कर दी है कि आप लोगों को ज़्यादा दिक्कत नहीं होती पहचान करने में। दोस्तों, अब आपको सीधा जाना है और जा कर के अपने दुकानदार को कहना है कि हमें आप cotton का कपड़ा दे दीजिए, silk का दे दीजिए, Linen का दे दीजिए, या फिर आप हमें woolen का दे दीजिए, या आप कहोगे कि rayon का दे दीजिए, तो कपड़े के ऊपर लिखा हुआ आ जाएगा और उसमें ये भी पता होता है कि कितने परसेंट ये है। और दोस्तों, तभी तो हम कहते हैं कि आप किसी विश्वसनीय होलसेलर या मैन्युफैक्चरर्स के पास जाए जिससे कि वो धोखा ना कर सके। मगर इतनी सी पहचान आपको होनी चाहिए कि कौन सा कपड़ा मार्केट में ज़्यादा चलता है। तो दोस्तों, मैंने बता दिया, मैं फिर आपको एक बार और बता रहा हूँ, cotton का कपड़ा, rayon का कपड़ा, Linen का कपड़ा और silk का कपड़ा, इन कपड़े को आप खरीदिए। देखिए, अब पार्टी वियर के लिए आपको कपड़ा चाहिए तो आपको silk और Linen का कपड़ा खरीदना है। सीधा कहिए जा करके मुझे silk और Linen का कपड़ा दीजिए। और यदि आपको ट्रैवलिंग के लिए, डेली वेजेस के लिए, आने जाने के मतलब के लिए, शादी ब्याह के लिए, छोटे मोटे फंक्शन होते हैं, उसके लिए rayon का कपड़ा खरीदिए। rayon के कपड़े में आसानी होती है हर जगह आने जाने में और अच्छा भी लगता है, पार्टी वियर टाइप भी कुछ कुछ होता है वो कपड़ा। जितना ज़्यादा रेट हैवी लोगे उतना ही अच्छा पार्टी वियर लुक देता जाएगा। और दोस्तों, Cotton का कपड़ा डेली वेजेस के लिए होता है, cotton का कपड़ा नेताओं के लिए होता है और cotton का कपड़ा थोड़ा सस्ता भी होता है, इस वजह से आप cotton का कपड़े का भी इस्तेमाल आप कर सकते हो। अब मैंने आपको जितनी मुझसे हो सकती थी कोशिश मैंने आपको करने की बताई है। और आप लोग यदि इस वीडियो को एक दो बार देखोगे, दो बार तो कम से कम देखना इस वीडियो को, आपको कुछ ना कुछ डिफरेंस आएगा मेरे शब्दों में, क्योंकि एक बार आप जो सुन रहे हो वो दिमाग में फिट नहीं बैठेगा। जब दो बार सुनोगे, तीन बार सुनोगे तो आपके दिमाग में आएगा कि मैंने आपको इस वीडियो में बताया क्या है, क्योंकि पहचान करना बहुत मुश्किल होता है और ये एक्सपीरियंस से आता है। और दोस्तों, पहचान करने से पहले सुनना जो दिमाग में फिट हो जाए वो भी बड़ी मुश्किलों से बैठता है। इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि दो तीन बार वीडियो ज़रूर देखेगा।
अब देख लीजिए, फिर आधे पौन घंटे बाद देखिएगा, समझने की सोचने की कोशिश कीजिएगा मैंने कैसे कैसे क्या क्या बताया। आग लगाने वाला तरीका हर जगह सक्सेस नहीं हो सकता, इसलिए छूने के लिए और आंखों से देखने वाला तरीका ही हमेशा सक्सेस होता है। और दोस्तों रेट की आपको मैंने बात बताई थी कि आपको जितना भी आपका बजट हो 20% आप सस्ते कपड़े cotton febric की तरफ को चलिए। उसके बाद यदि साड़ी में या सूट में बिजनेस कर रहे हैं तो आप उसके बाद partywear kapde के, ये partywear में और भी कपड़े हो सकते हैं, मगर ज़्यादातर rayon और silk और Linen इस तरह के कपड़े ज़्यादातर चलते हैं और उससे भी हाई quality में आ जाते हैं। तो देखिए एक कपड़े आते हैं इसमें partywear में ही, जो आपने एक उदाहरण ले ला तो बनारसी साड़ियों का नाम सुना होगा। बनारसी साड़ी बहुत महंगी महंगी आती है। बनारसी साड़ी भी, बनारसी साड़ी भी आपकी Poly synthetic है, क्योंकि ये जो आपके नेचर से के जो आपके जीव जंतुओं से prakrati से हमें cotton silk मिला है, ऊनी कपड़ा मिला है, इसमें कुछ रासायनिक तत्वों से मिला करके बनारसी साड़ी भी तैयार की जाती है। बनारसी साड़ी में आपकी बहुत स्मूथनेस होगी, बहुत चमक होगी और हाथ लगाओगे तो ऐसे पानी की तरह रिपट जाएगी। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, बनारसी साड़ी में आपको हमेशा silk का धागा मिलेगा, polyster का आपको जो धागा मिलेगा, cotton का धागा नहीं मिलेगा बनारसी साड़ियों में। बनारसी साड़ियों का डिजाइन से भी आप पहचान सकते हो बनारसी साड़ियों को, और बनारसी साड़ी एक रिच लुक भी आपको प्रदान करती है। और दोस्तों इससे अलग synthetic, Poly synthetic की मैं बात करूं तो इसमें ब्रोकोड भी आ जाता है। ब्रोकोड जानते हो क्या होते हैं? ब्रोकोड जो आपके घरों के अंदर बेड के ऊपर चादर बिछी होती है, ये ब्रोकोड होता है। इसमें भी आपका silk का धागा इस्तेमाल किया जाता है, रंग बिरंगे अलग अलग धागे इस्तेमाल किए जाते हैं silk के। राजाओं महाराजाओं की कभी आपने ड्रेस देखी हो बॉलीवुड मूवी में तो वे भी अलग अलग कलर के आपको मिलेगी, वो सब ब्रोकोड में आ जाते हैं। और ब्रोकोड एक रिच लुक भी प्रदान करता है। जितने पहले लोग हैं या अभी भी जो बड़ी वो बड़े बड़े रिच मैन हैं, वे अभी भी आपको इसी तरह के ब्रोकोड कपड़े पहने हुए मिल जाएंगे। जैसे कि आपने किसका बताऊं, जैसे कि आप आजकल दूल्हों को देखते हो बहुत महंगे महंगे कपड़े पहनते हैं तो ब्रोकोड कपड़े में आते हैं। बहुत बड़ी शेरवानी ले ली और silk के धागों का इसमें इस्तेमाल होता है जिससे कि शाइनिंग उसमें बनी रहे और उसको कहीं पर बैठने पर वो सुगड़े ना, एक अच्छी रिच लुक हमें दे सके, वो ब्रोकोड कपड़े में आता है। आप जब भी अपने बेड के ऊपर चादर बिछाते हो या सोफे के ऊपर कवर रखते हो तो वो भी अच्छा लेने की कोशिश करते हो। उसमें भी आप देखना कि इन ब्रोकोड कपड़े को किसी भी डिजाइन में ढाला जा सकता है और किसी भी तरीके से यूज किया जा सकता है। और ये कपड़े सॉफ्ट भी हो जाते हैं और किसी तरह बैठ जाते हो आप, उनमें धो सकते हो, तो ये हर तरीके से रिच लुक प्रदान करते हैं और कलर की समस्या भी इसमें नहीं होती।
सबसे ज़्यादा कलर छूटने की समस्या होती है rayon के कपड़े में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और कुछ और ज़्यादा जानकारी लेना चाहते हो तो कमेंट्स कीजिए और वीडियो को दो तीन बार ज़रूर देखिए, तब आपकी ये समझ में आने वाली है। लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को जरूर दबा लेना। और दोस्तों मैं रोज़ आपसे मिलता हूँ, पाँच या छः बजे हमारी वीडियो पब्लिक हो जाती है, ज़रूर देखें। और टेप भक्ति चैनल डिस्क्रिप्शन में लिंक है, भजनों का सिलसिला चालू है, आप उस पर भजन सुन सकते हो जो मेरी वाइफ की आवाज़ में है, और कुछ भजन से लाइव मेरी आवाज़ में भी मिल जाएंगे। और दोस्तों हमारे बिजनेस मास्टर प्रहलाद का भी लिंक इसी में है, जिस पर आपको बहुत सारे बिजनेस दुकानों के, शोरूम्स के, मैन्युफैक्चरर्स के रिव्यू करने को मैं उसमें वीडियो डाल रहा हूं, तो आप उन्हें भी देखें, चैनल सब्सक्राइब करें, क्योंकि सभी कुछ अलग-अलग आपको मिलेगा, कुछ रिपीट मिलेगा, कुछ नया मिलेगा, तो ज़रूर आप देखा करें। तो धन्यवाद, thank you very much हमारी वीडियो देखने के लिए, thank you so much, नमस्कार।